बबर आमदेव एक बार फिर से चल्चा का विशे बन गए हैं कभी डॉक्टरों का तो कभी दवाईयों का मजाख उड़ाने के बाद इनके पेट में जब कोई बात हजम नहीं हो रही तो अब इन्होंने महिलाओं पर भी अमर्यादित बयान दे दिया है बयान सुनने के बाद तमाम लोगों के जहन में गुस्सा खॉल गया होगा लेकिन अफसोस जनक यह है कि इनके अगल बगल तमाम महिलाएं बैठी थी जिन्होंने इनके बयान पर एक बार भी प्रश्ण नहीं किया सबसे पहले आप इनका बयान सुनिए तो सुना अपने किस तरीके से ये बयान देते हुए कह रहे हैं कि महिलाएं जिन्हें जो आगे बैठी हुई हैं उनने तो समय मिल गया कि वो सूट से साड़ी बदल सके लेकिंग जो पीछे वाली महिलाएं हैं उन्हें समय नहीं मिल पाया कि वो साड़ी में अपने आपको चेंज कर सके यानि कि टाइम दे सके लेकिन उसके बाद इन्होंने जो बोला वो सबसे जादा शर्मनाक है और सहनी हैं क्योंकि हमारे देश में कहा जाता है यत्र नारी पुजेते तत्र रमते देवता यानि कि जह कभी नारी का उपहास उड़ाया जाता है कभी नारियों का दिन दहाडे रेप कर दिया जाता है कभी नारियों का अपरड किया जाता है कभी गर्में ही मार दिया जाता है कभी हत्या कर दी जाती है कभी पिता कभी बेटा कभी पुत्र कभी प्रेमी कभी कोई और आए दिन इ कहा है ये सबसे ज़ादा असहनिय हैं अफसोस की बात तो ये है कि बगल में ओप मुख्य मंत्री देवेंद्र फड़नवीज की पतनी भी बैटी हुई है अमृता जी जो जिनका नाम भी इन्होंने लिया है रामदेव जी ने बार बार उनका नाम लिया और साथी साथ तो भी अच्छा लगता है तब वहां अमृता जी पूछ सकें कि बाबाजी आपने ये जो बयान दिया है वो किस तर्क पे दिया है और ऐसा क्यों दिया है लेकिन अफसोस की बात ये है कि ये जो कॉपरेट सेक्टर्स है इनके लेखा जोखा सरकारों के साथ बहुत पुरान रहा है खेर परिशानी तो बात दूसरी है लेकिन जिस तरीके के बयान लगातार बाबा रामदेव के तरफ से आ रहे हैं कभी डॉक्टर को लेकर कभी महिलाओं को लेकर ऐसे में लगता है कि बाबा रामदेव अपने आपको कुछ जादा ही बड़े बाबा मानने लगे है या तो यह अपने आपको देवता मानने लगे हूँ इसलिए इन एक ना ही किसी चीज का खौफ है ना ही डर है और ना ही इनने लगता है कि इनके खिलाफ कोई कारिवाही करेगा खेर दोस्तों आपकी क्या कुछ राय है हमें कॉमेंट शेक्शन में जरूर बताएगा चलती ह नामस्कार